शादी पार्टी में जाने से पहले फ्रेंड्स दही में ये दो चीज़ें मिलाकर अपने फेस पर लगा लेना। फेस इतना ज़्यादा ब्राइटन अप होने लगेगा, फेस पे इतना ज़्यादा निखार आएगा कि सारे पूछने वाले हैं कि आजकल आप फेस पर क्या लगा रहे हो। तो फ्रेंड्स आज मैं आप सभी के साथ दही से बनी एक ऐसी anti ageing skin brightening facial cream जो है वो शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, जो कि आपके फेस की जितनी भी टैनिंग है, डलनेस है, ड्राइनेस है, उसे दूर करके आपके चेहरे पर एकदम निखार लाने वाली, आपके चेहरे को एकदम तरोताज़ा कर देगा। So keep watching. Hi everyone, welcome back to my channel. Friends मैं हूँ Vibha और आज मैं आप सभी के साथ बहुत ही आसान and effective home remedy share करने जा रही हूँ। सो फ्रेंड्स चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please with bell icon channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि और रेमेडीज़ आप मेरी और देख सकें। एंड साथ ही वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए अब हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सो
गाइस इस anti ageing skin brightening facial cream को बनाने के लिए मैंने यहाँ लिया है सबसे पहले एक क्लीन बाउल और उसमें मैं दो बड़े चम्मच के करीब ऐड करने जा रही हूँ दही यानी कि कर्ड। सो आप यहाँ घर का जमा दही या मार्केट वाला दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये इजली हमारे घर में होता ही है। और साथ ही मैं इसमें एक चम्मच के करीब ऐड कर रही हूँ हनी यानी कि शहद। यहाँ मैंने डाबर का हनी यूज़ किया है, आपके पास जो हो आप वो यहाँ ऐड कर सकते हैं। गाइस दही जो है वो हमारे फेस को बहुत अच्छे से क्लींस करती है।
जो
फेस पर से जितनी भी मैल, धूल, मिट्टी, पोल्यूशन होता है उसे दूर कर स्किन को बहुत अच्छे से साफ़ करती है।
और
शहद पे एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण पाए जाते हैं, ये स्किन पर पॉलिशिंग का काम करता है, डल स्किन पर नई जान लेके आता है। सो फ्रेंड्स इसके बाद मैं एक चुटकी भर यहाँ वाइल्ड टर्मरिक का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो किचन हल्दी का भी यहाँ यूज़ कर सकते हैं चुटकी भर। सो फ्रेंड्स अब इन सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मैं मिक्स कर लूँगी और एक बहुत ही अच्छी हमारी ये मसाजिंग क्रीम बन के रेडी होगी। फ्रेंड्स हल्दी हमारे स्किन पर वाइटनिंग का काम करता है, हमारे स्किन में बहुत ज़्यादा निखार लेके आती है। इसमें ऐसे गुण पाए जाते हैं जो कि हमारी स्किन के पर होने वाले एक्ने, पिंपल्स या फिर छोटे-छोटे जो दाने हो जाते हैं उनको हील करने में काम आती है। सो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारी ये क्रीम एंटी एजिंग क्रीम बन के रेडी हो गई है। इससे फेस की कैसी मसाज की जाए, चलिए आइए ये भी मैं आपको करके दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स इस क्रीम को आप अपने फेस पर जब अप्लाई करेंगे तो इस तरीके से आप इसे थोड़ी-थोड़ी क्रीम को अपने फेस पर सर्कुलर मोशन में एक साइड से लगाना स्टार्ट करेंगे, जिस तरीके से आप वीडियो में देख पा रहे हैं। सो फ्रेंड्स या तो आप इस पूरी क्रीम को अपने फेस पर एक बार अच्छे से लगा लीजिए, उसके बाद मसाज कर लीजिए, या फिर आप इस तरीके से क्रीम को अपने फेस पर अप्लाई करते जाइए और धीरे-धीरे से हाथों से हल्का प्रेशर देते हुए आप अपने फेस की मसाज कर सकते हैं। सो, इस तरीके से मैंने फेस पर पूरी क्रीम अप्लाई कर लिया और सर्कुलर मोशन में अपने फेस की मैं इस क्रीम से मसाज कर रही हूँ। फ्रेंड्स मसाज करने से फेस का जो ब्लड सर्कुलेशन होता है वो बहुत अच्छे से रन करने लगता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन से जुड़ी समस्याएं जैसे कि फेस पर पिगमेंटेशन के मार्क्स हो जाना, छोटे-छोटे तिल उभर लाना, या फिर धूप में बैठने के कारण या फिर धूप के एक्सपोजर के कारण स्किन काफ़ी ज़्यादा टैन हो जाना, स्किन का अनइवन टोन हो जाना, इस तरीके से आप मसाज करेंगे इस क्रीम को घर में ही बनाकर तो आपकी स्किन का जो कलर कॉम्प्लेक्शन है वो काफ़ी ज़्यादा फेयर होगा। स्किन वाइटनिंग का काम करती है।
फेस पे से जितनी भी टैनिंग दाग धब्बे हैं उन्हें दूर करके इवन टोन करती है ये मसाज क्रीम आपके फेस को।
यहाँ मैंने अपने फेस की अच्छे से दो से तीन मिनट मसाज कर लिया। उसके बाद बची हुई क्रीम को हमें फेंकना नहीं है, उसे यूज़ करना अपने हैंड्स पर अप्लाई करके आप इस तरीके से मसाज कर सकते हैं। ये हैंड्स पर भी हुई टैनिंग को दूर करता है, साथ ही स्किन की पर जो झुर्रियाँ आने लगती हैं, स्किन पे बहुत ज़्यादा डलनेस आने लगती है, उसमें ये शाइन करता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने फेस की मसाज कर लिया। अब इस क्रीम को फेस पे से मैं आपको हटा के दिखाती हूँ कि किस तरीके से फेस में इंस्टेंट ग्लो आएगा, स्किन कितनी अच्छे से क्लींस कर देगा, स्किन पर एक नई शाइन, एक नई जान आने वाली है इस होम रेमेडी से। सो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मैंने इसे स्पून से हटाया और स्किन कितनी ज़्यादा वहाँ से खिली खिली नज़र आ रही है। सो इस तरीके से मैं अपने पूरे फेस पे इस तरीके से ये स्पून की हेल्प से मैं इस रेमेडी को निकाल दूंगी और उसके बाद एक वार्म वाटर में डिप करके मैंने एक टॉवल या फिर आप किसी भी हैंकी का यहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरीके से मैं अपने फेस को पूरा पोंछ लूँगी, वाइप ऑफ कर लूँगी।
सो फ्रेंड्स, ये रेमेडी जो है आपकी स्किन में एक नई जान, एक नई शाइन लेके आएगा। अगर आपकी स्किन पर उम्र के निशान दिखाई देने लगे हैं, तो यानी कि फाइन लाइंस बहुत ज़्यादा दिखाई देने लगी हैं, आंखों के नीचे झुर्रियाँ दिखाई देने लगी है, तो इस तरीके की एंटी एजिंग क्रीम से अगर आप अपने फेस की मसाज करेंगे तो आपकी स्किन में कसाव आएगा, आपकी स्किन टाइटन अप होने लगेगी।
तो यहाँ मैंने फेस को अच्छे से क्लींस कर लिया है और स्किन बहुत ज़्यादा स्मूथ, सबल, सॉफ्ट सी फील हो रही है, एकदम फेदर टच देने वाली है ये रेमेडी आपको। सो फ्रेंड्स, इसके बाद स्किन की मॉइस्चराइजिंग आप जरूर कीजिएगा क्योंकि विंटर्स में स्किन को एक्स्ट्रा हाइड्रेशन की जरूरत होती है। सो यहाँ कोकोनट ऑयल या फिर बादाम रोगन ऑयल में से आप कोई भी ऑयल यहाँ यूज़ कर सकते हैं अपनी फेस
मसाज करने के लिए। ये मसाज जो होगी फ्रेंड्स एंटी एजिंग मसाज होगी, स्किन पर टाइटनेस का काम करेगी। अगर स्किन पर बहुत ज़्यादा लूज़ होगी, स्किन बहुत ज़्यादा सैगी हो गई है, तो इस तरीके से आप नाइट में अपने फेस की किसी भी ऑयल से जो भी आपको सूट करता हो उसे अपने फेस की मसाज करेंगे तो आपकी स्किन टाइटन अप होने लगेगी। सो अपनी हथेलियों को इस तरीके से गर्म करते हुए आपस में रब करते हुए मैं अपने फेस की मसाज करूँगी, जिससे कि जो ये ऑयल है वो मेरी स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और स्किन को बहुत अच्छे से फर्म करेगा, स्किन पर एक नई जान, एक नई शाइन लेके आएगा।
तो इस तरीके से आप भी दही से एंटी एजिंग क्रीम बनाकर अपने फेस की मसाज करेंगे तो उसके रिजल्ट आप खुद देख पाएंगे। एंड उसके बाद आप ऑयल से अपने फेस की मॉइस्चराइजिंग वाली मसाज करना बिल्कुल मत भूलिएगा, जो कि आपके फेस पर एंटी एजिंग का काम करने वाली है।
अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डैमेज हो गई है तो आप इसे वीक में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसे वीक में एक बार भी इस्तेमाल करेंगे तो इसके रिजल्ट आपको भर भर के मिलने वाले हैं। सो, बहुत ही आसान रेमेडी है ये, सारी चीज़ें ईजिली अवेलेबल हैं घर में और खर्चा ज़ीरो के बराबर और रिजल्ट आपके उसके बहुत ज़्यादा भर भर के मिलने वाले हैं। सो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा।
सो इस तरीके से अगर आप भी अपने स्किन को बहुत ज़्यादा हेल्दी रखना चाहते हैं, इस तरीके से अपने स्किन पर ग्लो पाना चाहते हैं, स्किन पर नई जान, नई शाइन लाना चाहते हैं, तो ये वाली रेमेडी आप ज़रूर ट्राई करिएगा। और साथ ही वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फ्रेंड्स, मेरी और होम रेमेडीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल को प्लीज़ बेल आइकन सब्सक्राइब कर सकते हैं। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye and thank you for watching.